भारत में हुन्डाई की बहुत सी गाड़िया पॉपिलर है और हाल ही में कम्पनी ने हुन्डाई टेक्सन के फेसलिफ्ट मॉडल को भी लॉंच करा था अब कम्पनी इस गाड़ी के नए जनरेशन के मॉडल को भी लॉंच करने वाली है इसके बारे में बताने के पहले आप प्लीज हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बैल का आइकन जरूर दबादीजे ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस ना करें बात करें इस Hyundai Texan के इस नए मॉडल की तो ये साथ सीटर SUV गाड़ी है जो की बहुत ही पावरफुल और लगजरी भी होगी इस गाड़ी को 1999 CC के इंजन से जो की 152 BHP की पावर के साथ ही 192 Nm का टार्क भी पैदा करता है रफ्तार के मामले में इसकी अधिक्तम रफ्ता 210 किलो मीटर प्रति घंटा हो सकती है साथ ही इस गाड़ी को 0-100 की रफ्तार हासिल करने के लिए सिफ 5.4 सेकिंड का वक्त लगेगा और इतनी दमदार गाड़ी होने के बाद भी आपको इससे 16.38 किलो मीटर प्रति लीटर तब का एवरिज मिल सकता है ओल वील ड्राइफ के साथ आने वाली इस SUV में आपको पैनॉर्मिक संरूफ यूवी मिल सकता है साथ ही इसमें आपको fog light, touch screen, engine start stop button, multifunction steering wheel, AC, power adjustable, exterior rear view mirror, alloy wheel और automatic climate control जैसे शांदर फीचर दिये जाएंगे साथ ही ये भी हो सकता है कि इस गाड़ी को पूरी तरह से भारत में बनाया जाएगा और इसकी कीमत 18,25,45,000 रुपए तक हो सकती है ये गाड़ी आपको कैसी लगी हमारे वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताईए और हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बैल का आइकन जरूर दबा दिजी ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिसना करें धन्यवाद